आज का टोपिक है प्रोस्टेट गदूद यान के प्रोस्टेट गलाइंग का बढ़ना इसमें भखडा 250 ग्राम इसे गोखरू भी कहते हैं नागरमुथ्था 500 ग्राम तुखमसिरवाली 100 ग्राम मकोए 500 ग्राम जवाखार 50 ग्राम सभी दवाईयों को मोटा मोटा कूट कर जो कूट करके रख लें 15-20 ग्राम 300 ग्राम पानी में पका कर जब आधा रह जाए तो उसे च्छान कर 3-4 ग्राम जवाखार मिलाकर सुबह साम खाली पेट पिलाएं आठ से दस दिनों में इंशालला लग हुई नली भी हट जाती है और तीन महीने लगातार पिलाने के बाद प्रोस्टेट गदूद हमेशा के लिए ठीक हो जाते हैं असलाम आले कुम रहमतुलाय बरकॉति है पॉन नम्बर ने आरा वे चाहते है अगया आजालों ने आजा से दिनों कि अ को